अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर के अंदर हम pie chart बनाने वाले हैं यूजिंग power BI। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपने power BI को ओपन कर लेना है अपने डेस्कटॉप के अंदर, समथिंग लाइक दिस। जैसे आपके पास power BI ओपन हो जाएगा तो उसके बाद आप फिर pie chart बनाएंगे। Pie chart का एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, वो रूल ये कहता है कि अगर आपके पास किसी भी एक वेरिएबल की कैटेगरीज पाँच हैं या पाँच से कम है, then only you should go with pie chart. लेकिन कुछ लोग इसको डिफरेंट वे में भी देखते हैं, we will see both techniques. तो हमारे पास इस तरीके से हमने power BI को ओपन कर लिया है। तो हमारे पास जो हमारा प्रोजेक्ट है प्लॉट्स के नाम से इसे हम ओपन कर लेते हैं। तो ये हमारे पास इस तरीके से ये प्लॉट्स का जो प्रोजेक्ट है वो ओपन हो जाएगा। Sometimes it it takes a little bit of time to open these things. तो इस तरीके से हमारे पास हमारा जो प्रोजेक्ट है वो मैंने ओपन कर लिया। यहाँ से मैं एक नई चीज़ ऐड करूँगा, इसको मैं कह देता हूँ zero three underscore pie chart. जैसे मैंने इसको क्लिक किया pie chart के ऊपर, यहाँ पे आपके पास दो किस्म की चीज़ें आ रही होंगी। अगर आप गौर करें यहाँ पे pie chart है और इस जगह पे डोनट चार्ट है। तो मैं pie chart पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरे पास इस तरीके से pie chart आ जाएगा, विच विल शो अस के किस तरीके से आपने pie chart को लेना है। तो मैं यहाँ पे pie chart अपने पास ले आया हूँ, ठीक है, समथिंग लाइक दिस। तो मैं इसको थोड़ा सा इस साइड पे ले आता हूँ और यहाँ पे ये कह रहे हैं कि रिकवर्ड फाइल है, नो नो प्रॉब्लम, मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ फॉर नाउ। अच्छा जी, तो हमारे पास जो pie chart के लिए हम जिस पे चार्ट बनाने वाले हैं वो यहाँ पे देखते हैं, हमारे पास डिफरेंट किस्म की जो कॉलम्स यहाँ पे अवेलेबल हैं, we can work on that and then we will see कि ये किस तरीके से काम करता है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ इस pie chart के ऊपर और आप यहाँ पे देखें तो हमारे पास बिल्ड योर विजुअल के लिए ये सारी की सारी चीज़ें आ गई हैं। अब हमने डेटा ऐड करना है, बाकी चीज़ें ऐड करनी है। इसके साथ साथ आप अगर देखें तो यहाँ पे भी आपके पास legend, values, details and tool tips वगैरह आ रही हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से कोई भी एक कॉलम उठाता हूँ, से फॉर एग्जांपल डे का कॉलम उठाया, इसे मैं legend के ऊपर रख देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे legend के ऊपर रखता हूँ तो ये टिप्स का डेटा आप देख सकते हैं कि हमारे पास डे है, Friday, Saturday, Sunday and Thursday, ये हमारे पास चार दिन हैं, इनका डेटा हमारे पास आ गया, लेकिन pie chart अभी भी नहीं बना। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि टोटल बिल को अगर हम वैल्यूज में ड्रैग करें, नाउ यू कैन सी कि हर दिन के हिसाब से आपकी कितनी सेल है, टोटल बिल, उसका एक pie chart बन के आपके सामने आ गया। और ये pie chart क्या कहता है, अगर आप गौर करें तो यहाँ पे आपके पास सैटरडे है, संडे है, फ्राइडे है, थर्सडे है, थर्सडे से संडे तक डेटा है। आप यहाँ पे चेक करें टोटल बिल 1.78 है। फिर बाद में उसकी परसेंटेज भी बताइए कि सबसे ज़्यादा बिल जो है वो सैटरडे को बनता है, फिर दूसरा सबसे ज़्यादा बिल जो है वो आपके पास कब बन रहा है, जब आपका संडे है। तो टोटल बिल का 36% इस वक्त बन रहा है, 33% इस वक्त बन रहा है, and then you have two other days, Friday and आपके पास जो थर्सडे है। सो इट डिपेंड्स कि आप किस तरीके से इस तरीके का, अ, इस तरह का चार्ट बना सकते हैं। यहाँ पे अगर गौर करें तो वैल्यूज़ के ऊपर यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप sum of the total bill की बजाय ऑन एन एवरेज भी देख सकते हैं कि आपका बिल कितना बन रहा है। तो यहाँ पे समराइजेशन की बजाय आप यहाँ पे क्या ऐड कर सकते हैं, एवरेज। तो जैसे मैंने एवरेज ऐड की तो ऑन एन एवरेज मेरा बिल किस दिन ज़्यादा बनता है, now you have different kind of percentages here.
So you can actually change these percentages और अपने मर्जी से इसको मेंटेन भी कर सकते हैं। मैं यहाँ से इसका प्लॉट का साइज़ बढ़ाता हूँ ताकि मेरे पास जो टोटल बिल है वो कुछ इस तरीके से आ जाए, percentages भी आ जाए। और एवरेज की बजाय मैं यहाँ पे median, variance, standard deviation, count, etcetera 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 सारी चीज़ें ले सकता हूँ। लेकिन यूजुअली आप पार्ट ऑफ द होल करते हैं, यानी कि टोटल अगर आपके पास सौ चीज़ें हैं उसमें से कितने परसेंट एक चीज़ का है, कितने परसेंट दूसरी चीज़ का है। This is how you can create a कौन सा चार्ट, pie chart. और आपको legend के अंदर हमेशा कैटेगोरिकल वेरिएबल रखना होता है और आपको वैल्यूज़ के अंदर वैल्यूज़ रखनी होती हैं। अब बजाय इसके कि मैं यहाँ पे डे को ऐड करता, मैं यहीं पे legend के अंदर अगर ऐड करूँ मेल एंड फीमेल को, यू विल सी कि यहाँ से मैं डे को रिमूव कर देता हूँ। नाउ यू सी कि ज़्यादा मेल्स जो हैं वो बिल देते हैं और फीमेल जो है वो कम बिल दे रही हैं हियर। और यू कैन सी कि टोटल बिल की जो अमाउंट है वो यहाँ पे इस तरीके से चल रही है। अगर मैं ये भी नहीं चाहता, मैं यहाँ पे स्मोकर और नॉन स्मोकर की कैटेगरी को भी देख सकता हूँ एक रेस्टोरेंट के डेटा के अंदर कि जो स्मोकर हैं वो ज़्यादा पे करते हैं या नॉन स्मोकर करते हैं। So this is how you can see and analyse your data. यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। इस तरीके को हम pie chart बनाने के साथ रिलेट कर सकते हैं। Then you can also add some legends and some other things. Next lecture में मिलते हैं, अपना ख्याल रखें और please like, share and subscribe this video.